हेलो फ्रेंड, अगर आप dhfl यानी दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड के कस्टमर हैं और आपको बहुत सारी परेशानी हो रही है, आपको उसका स्टेटमेंट ऑनलाइन नहीं मिल पा रहा है, दूसरा आपको उसकी ब्रांचेस के बारे में पता नहीं है या और बहुत सारी समस्याएँ आ रही हैं, आपको जो है उसका प्रोविजनल इनकम tax statement नहीं मिल पा रहा है, फाइनल इनकम tax certificate नहीं मिल पा रहा है या फिर amortization schedule नहीं मिल पा रहा है, तो इस तरह की बहुत सारी परेशानियाँ dhfl के कस्टमर को आ रही हैं। तो dhfl अभी क्या है कि उसका नाम बदल के piramal ने उसको पूरा टेक ओवर कर लिया है, तो उसका पूरा नाम हो गया है Piramal capital and housing finance limited. तो सिंपली आप एक ऐप के ज़रिए ये सारी चीज़ें पा सकते हैं, अपना स्टेटमेंट पा सकते हैं, इनकम tax certificate पा सकते हैं, amortization schedule, लोन टेन्योर देख सकते हैं कितना बचा है, कितनी ईएमआई जा रही है, प्रिंसिपल कितना जा रहा है, इंटरेस्ट पर मंथ कितना जा रहा है। तो सिंपली आप क्या करिए, गूगल प्ले स्टोर पर जाइए और यहाँ पर piramal कैपिटल डाल दीजिए और इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। पूरा डालिएगा piramal कैपिटल। जैसे ही आप piramal कैपिटल लिखेंगे तो Piramal capital and housing finance limited. अब ये देखिए सबसे पहला इसका लोगो जो है इस तरह का है, 4.2 का जो है रेटिंग है इसकी। तो सिंपली आप इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। एक बार फिर से देख लीजिए, ये है Piramal capital and housing finance. तो आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। अब ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है, तो देखते हैं। 12 एमबी का है तो बड़ी जल्दी ही ये डाउनलोड हो जाता है। तो अब इस इससे आपको बहुत फ़ायदा हो जाए कि ऐप के ज़रिए जो है आप अगर piramal के भी कस्टमर हैं तो आप इस ऐप का ये इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि piramal अभी जस्ट कुछ ही महीने हुआ है स्टार्ट हुए, तो मैक्सिमम जो piramal के कस्टमर हैं वो dhfl के ही हैं। तो अब app Piramal capital and housing finance का ऐप जो है इसको pchfl भी बोलते हैं। आपके पास जो अब मैसेज आ रहा होगा वो PIRCHF के नाम से आ रहा होगा, उस पर आता है कि आपकी इतनी ईएमआई इस डेट पर आने वाली है। तो ओपन कर लेते हैं। इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। सिंपली आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है, फिर से नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है, फिर से गेट स्टार्टेड जो लिख कर आ रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए। आप देखिए यहाँ पर दो चीज़ें लिखा है, let start by getting you in. तो अगर आप piramal के कस्टमर हैं तो इस पर रहने दीजिए, और अगर आप dhfl के कस्टमर हैं तो dhfl पर क्लिक कर दीजिए। ये ब्लैक हो जाता है, हो सकता हो आपके मोबाइल में कोई और कलर हो, मेरे में ब्लैक हो जाता है। तो मैंने dhfl customers पर क्लिक कर दिया है। अब मैं अपना मोबाइल नंबर एंटर करूँगा। जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपका dhfl home loan account में हो वही करिएगा आप यहाँ पर सेलेक्ट नंबर। तो मैंने जो dhfl home loan account पे जो आ, मेरा नंबर रजिस्टर्ड था मैं उसको यहाँ पर लिख दिया हूँ। अब मैं कंटिन्यू करता हूँ।
तो अब ये एक वेरिफिकेशन कोड मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेज दिया है, तो मैं उसको यहाँ पर एंटर करूँगा। तो मैंने एंटर कर दिया है, वेरीफाई कोड पर क्लिक कर देता हूँ। अब ये मेरा वेरीफाई हो गया है। अब उसके बाद मुझे एम पिन जनरेट करना है। जैसे आप एटीएम का पिन चार डिजिट का जो है रखते हैं, वैसे आप यहाँ पर कोई भी एम पिन बना रख लीजिए, बना लीजिए जो आपको याद रहे। तो मैं बना लेता हूँ। ओके पर क्लिक कर दीजिए। एक बार फिर से रे एंटर कर दीजिए दोबारा से। एम पिन जो अभी पीछे डाले थे वही एंटर यहाँ फिर से कर दीजिए, फिर से ओके कर दीजिए। अब confirm N pin M PIN लिखा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब ये आपका होम पेज आ गया है, Piramal capital and housing finance limited या PCHFL कह लीजिए, या आप DHFL के कस्टमर हैं तो आप अब piramal के कस्टमर हो गए हैं। तो यह इसमें जो होम पेज है इस पर आपका जो है लोन कोड लिखा है, एक्टिव आगे लिखा है एक्टिव, तो इसका मतलब एक्टिव है ये। अब इसमें देखिए जो रिमेनिंग अमाउंट है आपका, पहले बारोवर का नाम जिसने लोन लिया है उसका लिखा रहेगा, को बारोवर उसमें कौन है, जॉइंट अप्लीकेंट कौन है, आपका रिमेनिंग अमाउंट कितना बचा है अभी, उसके बाद जो है ड्यूरेशन लिखा रहेगा अभी कितना बचा है आपका, कितने दिन और आपको लोन देना है। उसका नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट डेट जो है वो लिखी रहेगी, उसका नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट अमाउंट लिखा रहेगा, तो कितनी ईएमआई आपकी जा रही है, किस डेट पे जा रही है, वो मेंशन रहेगी। और अगर आप इसको और डिटेल्स में देखना चाहते हैं तो जस्ट इस साइन पर क्लिक कर दीजिए। अब ये पूरा डिटेल्स आ गया है यहाँ पर कि कितना लोन डिस्पर्स हुआ था, कितने साल के लिए, कितना अमाउंट रिमेनिंग अमाउंट कितना बचा हुआ है आपका और कितने साल के लिए बचा हुआ है। और नीचे जो है जो लोन जिसने लिया है उसका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और जो उसने एड्रेस दिया था होम लोन लेते समय वो पड़ा होगा। उसके बगल में को अप्लीकेंट जो रहा होगा उसका नाम, मोबाइल नंबर, अगर ईमेल आईडी उसने दी थी तो वो नहीं दी होगी तो नहीं रही होगी, उसका एड्रेस लिखा रहेगा। अब इसमें नीचे जब स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे तो इसमें इंटरेस्ट डिटेल्स दी होती है। तो करंट में अभी उसका क्या चल रहा है उसकी डिटेल्स होती है। और इंटरेस्ट टाइप फ्लोटिंग, तो फिक्स्ड भी होता है फ्लोटिंग भी होता है, तो आपने जिस पर लिया था तो यहाँ फ्लोटिंग है। अब रीपेमेंट डिटेल्स दिया रहेगा इसमें, इसमें रीपेमेंट डिटेल्स में इंस्टॉलमेंट अमाउंट रहता है और ड्यू डेट जो आने वाली है वो लिखी रहेगी, पेमेंट मोड लिखा रहेगा, उसके बाद नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट डेट। तो ये डिटेल्स होती है किस बैंक, जो आपका बैंक अकाउंट आपके होम लोन अकाउंट से ऐड रहा होगा वो यहाँ पर लिखा रहेगा। और पेमेंट फ्रीक्वेंसी उसके नीचे लिखी होती है, मंथली आपका ईएमआई जाता है और आपका बेस ब्रांच लिखा रहेगा। अब पिछला जो मेरा वीडियो था dhfl या piramal कैपिटल से रिलेटेड, उसमें कई सारे लोगों ने मुझसे हेल्प मांगी थी कि कुछ लोगों ने मुझसे पूछा था कि उनका फ़ोन नंबर जो था वो बदल गया है, जो उनके DHFL home loan account से अटैच था। तो अब उनको कोई जो है स्टेट उनको कोई मैसेज नहीं आ रहा है, उनको किसी तरह का स्टेटमेंट नहीं मिल पा रहा है, या फिर क्या करे वो अगर उनको नया नंबर ऐड करना है। और कुछ लोग जो है उनको क्वेरी थी कि उन्होंने बीस साल के लिए लोन लिया था, पाँच छः साल वो ईएमआई लगातार दे रहे हैं और अभी जो है उनका टेन्योर जो है अभी भी तीस साल सैंतीस साल दिखा रहा है। तो आपको इन सब चीज़ों की क्वेरी करनी है तो देखिए नीचे लिखा है नीड सम हेल्प, आप इस पर जाइए, कॉन्टैक्ट सपोर्ट पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर हेल्प एंड सपोर्ट में एक तो पहला है फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन, तो आपको अगर जैसे कुछ अब जैसे जनरल क्वेश्चंस हैं, है ना, तो ऑनलाइन आप जो है अप्लाई कर सकते हैं या टोल फ्री नंबर है इनका, आप लिख लीजिए one eight zero zero two six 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 four four four. एक बार फिर से सुन लीजिए, one eight zero zero two triple six triple four. और इसमें आपको जो भी आ, है, जैसे बहुत सारी it is mandatory to have co applicant who all can be added as a co applicant, तो ये जनरल एक इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। उसके बाद मैं बैक जाता हूँ। अब लोन स्पेसिफिक, अगर आपका कोई लोन ऑलरेडी चल रहा है तो उससे रिलेटेड आप क्वेरी कर सकते हैं। अब देखिए लिखा है for what purpose can I avail a loan against property, तो ये आप देख लीजिएगा, बहुत सारे इसमें क्वेश्चन है, ऐसे आप पूछ सकते हैं। और टैक्स बेनिफिट है, आप कैसे क्लेम करेंगे टीडीएस रिफंड, इस तरह के बहुत सारे हैं। और मैं इससे थोड़ा सा और पीछे आता हूँ। अब ये you can contact us with any of the options given below. अगर आप कॉल करके जो है कुछ हेल्प लेना चाहते हैं piramal कैपिटल से, या अगर आप dhfl के कस्टमर हैं तो भी आपको piramal कैपिटल से ही हेल्प लेनी पड़ेगी। तो उसका फिर से एक बार नंबर मैं यहाँ पर बोल देता हूँ, one eight zero zero two triple six triple four. और इनकी आप जो कॉल करेंगे उसकी टाइमिंग है साढ़े नौ, नाइन थर्टी ए एम, मतलब सुबह के साढ़े नौ बजे से लेके शाम के छः बजे तक, सिक्स पी एम। संडे को ये कॉल नहीं उठेगी आपकी। अगर आपको मेल के थ्रू इनसे कांटेक्ट करना है तो आप इनको मेल भी कर सकते हैं। लिखिए customer care at the rate Piramal dot com, customer care at the rate Piramal dot com. तो आप इससे जो भी आपको परेशानी हो dhfl को लेके या piramal को लेके, आप इनसे सपोर्ट ले सकते हैं। मैं बैक जा रहा हूँ।
अब फिर से मैंने एक बार आगे फॉरवर्ड किया है। अब देखिए, अब ये तो हो गई सारी बातें। अब सर्विस रिक्वेस्ट पे आते हैं। अब डाउनलोड स्टेटमेंट लिख के आएगा, कुछ ना करिए, आप सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिए। तो मैं कर रहा हूँ। अब ये देखिए प्रोविजनल इनकम tax statement लिखा है करंट फाइनेंशियल ईयर का, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होने लगता है और ये आपके फाइल मैनेजर ये परमिशन मांग रहा है, तो मैं इसको अलाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये आपका डाउनलोड हो जाएगा जहाँ पर आपकी फ़ाइलें डाउनलोड होती हैं। जैसे मेरे फ़ोन में फ़ाइल मैनेजर में डाउनलोड होती है तो आप डाउनलोड में जाकर अपना स्टेटमेंट देख सकते हैं और इसको प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। जैसे इस समय जो है अभी जैन 2022 है तो लोगों को बहुत ज़रूरत पड़ रही है। अगर वो इनकम tax statement या प्रोविजनल इनकम tax statement अपने एम्प्लॉयर को नहीं देंगे तो उनका टैक्स बहुत ज़्यादा कट रहा है। तो आप यहाँ से जो है डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको फाइनल इनकम tax statement चाहिए तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। 2020-21 फाइनेंशियल ईयर का है, उसके अलावा 2019-20 का भी अवेलेबल है अभी। आपको लोन स्टेटमेंट चाहिए तो लोन स्टेटमेंट पर क्लिक कर दीजिए। सिंपली जो है ईयर सेलेक्ट कर लीजिए किस फाइनेंशियल ईयर का चाहिए, तो 2021-22 का अवेलेबल है, 2020-21 का, 2019-20 का। सिंपली जिस पे आपको चाहिए, मान लीजिए आपको 2021-22 का चाहिए, उस पर क्लिक करिए और डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिए, तो ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी। अब आप जैसे रीपेमेंट शेड्यूल आपका आउटस्टैंडिंग कितना है, या फिर अभी जो आपका लोन चल रहा है वो आगे कितने साल चलेगा और उसकी ईएमआई कितनी जा रही है, और ईएमआई तो जनरली पता होता है उसमें प्रिंसिपल कितना जा रहा है और इंटरेस्ट कितना जा रहा है, तो आप सिंपली रीपेमेंट शेड्यूल पर क्लिक करिए और डाउनलोड कर लीजिए। तो ये डाउनलोड हो चुका है, आप इसको जाकर चेक कर सकते हैं। तो ये फाइल मैनेजर में मेरे सेव हुआ है, मैं इसको एक बार ओपन करता हूँ। तो ये इस तरह का पूरा फाइल आ गया है। आप इसको प्रिंट कर लीजिए या जीमेल पर ट्रांसफ़र कर लीजिए, इन फ्यूचर आपके रेफरेंस के लिए रहेगा अगर आपको कुछ भी चाहिए। तो एक बार मैं बता देता हूँ इसमें होता क्या क्या है। इसमें ईएमआई डिटेल्स रहेंगी, उसके बाद टाइप रहेगा, इंटरेस्ट रेट, जिस समय आपने करंट में जो आपका इंटरेस्ट रेट चल रहा है, और उसके बाद जो है रीपेमेंट अगर आपने कोई की है, प्री पेमेंट भी कहते हैं जिसको, बीच में आपने कुछ पैसे डाले हैं ईएमआई के अलावा, तो वो इसमें पूरा डिटेल्स रहेगी। उसके बाद मंथ टू मंथ जो है इसमें करंट ईयर से लेके नेक्स्ट आगे जितने साल तक आपका लोन चलेगा उसमें प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट का जो है इसमें बाइफर्केट करके पूरा लिखा रहेगा।
अब पिछले जैसा मेरा वीडियो था उसमें कई लोगों ने मुझसे पूछा था कि उन्होंने तो बीस साल के लिए था, अभी जो है पाँच छः साल जो है उन्होंने दे दिया है ईएमआई भी, उसके बाद उनका टेन्योर जो है बढ़ गया है, थर्टी ईयर्स का लगभग हो गया है। तो मैं यहाँ पर उनको ये बता दूँ कि जैसे आप जब लोन लेते हैं उस समय अगर आपका इंटरेस्ट रेट कम होगा, क्योंकि फ्लोटिंग पे मैक्सिमम बैंक जो देती हैं वो वेरिएबल इंटरेस्ट रेट पे देती हैं, तो जिस समय आपने लिया रहा होगा हो सकता है उस समय आठ परसेंट पे एनुअल इंटरेस्ट रेट पे आपने लोन लिया हो, और बाद में आर पी एल आर जो होता है वो जैसे ही चेंज हुआ हो तो उस समय इंटरेस्ट रेट बढ़ गया हो, मान लीजिए सपोज़ करिए कि आठ से दस परसेंट हो गया हो एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो बैंक क्या करती है, बैंक आपका जो है वो ईएमआई नहीं बढ़ाती है, टेन्योर बढ़ा देती है। तो अगर आपका मान लीजिए दस साल का लोन था और ये इंटरेस्ट रेट जो है जैसे ही बढ़ा तो उन्होंने क्या किया, आपको शायद इन्फॉर्म नहीं किया या किया भी होगा तो आप तक कोई इन्फॉर्मेशन पहुंची नहीं आप तक। तो जैसे ही आठ से दस हुआ, मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ, तो आठ परसेंट एनुअल इंटरेस्ट रेट से दस परसेंट एनुअल इंटरेस्ट रेट हुआ तो वो सिंपली क्या होगा कि आपका टेन्योर बढ़ जाएगा। अगर दस साल का लोन है तो बारह साल, तेरह साल, चौदह साल, कुछ भी हो सकता है, वो कैलकुलेशन पे डिपेंड करेगा। तो अब ये सारी डिटेल्स हो गई, तो इसलिए आपका लोन टेन्योर बढ़ जाता है। तो अब आप इससे बैक चले जाइए और एग्ज़िट एप्लीकेशन पर जाकर क्लिक कर दीजिए।